साल 2023 की पहली T20 सीरीज भारत ने अपने नाम कर ली है। श्रीलंका को तीसरे T20 मैच में इक्यानवे रनों से हरा दिया और इस हार की वजह बने सूर्यकुमार यादव। सूर्यकुमार यादव की बैटिंग के दम पर भारत का विशाल स्कोर 228 रन 20 ओवर में बनाया। सूर्यकुमार यादव ने खुद शानदार 112 रनों की तूफानी पारी खेली। हालांकि शुभमन गिल ने शुरुआत काफ़ी धीमी करी, लेकिन उनका स्ट्राइक रेट 100 के आसपास रहा जब वो आउट हुए और 40 के आसपास उन्होंने रन में। rahul tripathi ने तूफानी अंदाज में जरूर बैटिंग करी, लेकिन केवल वो पैंतीस, पैंतीस रन बना सके 16 गेंदों पर। उसी नींव के, नींव के नीचे सूर्यकुमार यादव अपनी इनिंग्स की शुरुआत करी और 9 गगनचुंबी छक्के लगाए जो ग्राउंड के बाहर दनदनाते हुए जा गिरे। तो एक शानदार शतक है और भारत की तरफ से इस साल का पहला T20 शतक अपने नाम कर दिया सूर्यकुमार यादव ने और अपने करियर का तीसरा T20 सेंचुरी बना डाली है। और इसके दम पर भारत ने सीरीज को 2-1 से जीत लिया। पहला T20 मैच भारत ने श्रीलंका को हरा दिया था और दूसरा T20 मुकाबला भारत श्रीलंका से हार चुका था, लेकिन तीसरे और निर्णायक T20 मैच में भारत ने पहले बैटिंग करते हुए 20 ओवर में 228 रन बनाए, जिसमें ईशान किशन केवल एक रन बना करके आउट हो गए। लेकिन वहां पर एक अच्छी पार्टनरशिप हुई शुभमन गिल और सूर्यकुमार यादव के बीच, लेकिन किसी इस जोड़ी के पास का जवाब देने के लिए श्रीलंका के पास कोई भी जवाब नहीं था उस का तोड़। और फिर इसके बाद जब भारतीय गेंदबाजी बॉलिंग करने के लिए उतरी तो इस टारगेट को बहुत ही आसानी से डिफेंड कर लिया। कोई भी श्रीलंकाई बल्लेबाज सिवाय असलंका और कुशल मेंडिस के अलावा कोई कुछ कर नहीं पाया। दोनों ने कुछ छोटी-छोटी पारियां जरूर दि-, दिखाई हैं कि थोड़ा सा मनोरंजन किया, लेकिन वो जीत के लिए ना काफ़ी था। तो इस जीत के साथ ही भारत ने hardik pandya की कप्तानी में पहली T20 सीरीज अपने नाम कर ली है। और इस युवा टीम ने, जिसमें विराट कोहली, रोहित शर्मा, के एल राहुल बिल्कुल और ऋषभ पंत भी टीम में नहीं थे, उसके बावजूद भारत ने जो प्रदर्शन, इस युवा टीम की तारीफ जरूर होनी चाहिए और एक बेहतरीन टीम खेली है और शानदार जीत दर्ज।